नमस्कार, मैं मीनू MS Divya disha में स्वागत करती हूँ आपका एक नया वीडियो के साथ में अपने यूट्यूब चैनल पे। और सबसे पहले मैं बताऊंगी आपको कि यह वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी वीडियो है और आप इसको अंत तक ज़रूर देखें। आपके लिए मैं स्पेशल लेके आई हूँ क्योंकि आपके घर घर की सारी निगेटिविटी, आपके घर में जो वास्तु दोष है, पितृ दोष है, वो सारे इसको वीडियो को सुनने से आपके सारे दूर हो जाएंगे। और इस वीडियो को आप चला के अगर रोज़ रखते हैं तो आपके घर की निगेटिविटी, आपके वास्तु दोष आपके घर के और जो भी न, न, जो भी आपके घर में की प्रॉब्लम है वो तो दूर हो ही जाएगी, साथ में आपकी बहुत भक्ति बढ़ेगी क्योंकि ये बहुत अच्छा वीडियो है और आप इसको अंत तक ज़रूर देखें। अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरे वीडियो को आप आसानी से जो भी अपलोड करूँगी वो आप देख सकते हैं और बेल आइकन को पुश करना ना भूलें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखें। तो क्योंकि ये क्योंकि ये वीडियो जो है आपके लिए मैं विशेष लेके आई हूँ, आपकी खुशहाली के लिए और आपकी तरक्की के लिए। तो ये मैं आप देर ना करते हुए आपको बताने जा रही हूँ। ये मैं shrimadBhagwat Geeta का सातवां अध्याय वो भी हिंदी में लेके आई हूँ और इस जिसके सुनने मात्र से ना जाने कितने पुण्य मिलते हैं और आपके जीवन में सारी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है और भगवान की भक्ति आपके रोम रोम में व्याप्त हो जाती है। और दूसरी बात, अगर आप इसको जो है पितरों को अर्पण करते हैं संकल्प करके तो इसका पुण्य जो है आपको अक्षय होगा, क्योंकि पितर जब खुश होते हैं तो वो अंबार भर देते हैं घर में, जो भी निगेटिविटीज़ को दूर कर देते हैं, सारी रुकावटें दूर कर देते हैं। आपके घर में अगर पुत्र नहीं हो रहा, आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा, आपके घर में पितृ दोष है, सारे सब चीज़ों को दूर करके हटा के आपके घर में सारी पॉजिटिविटी लेके आएंगे, आ खूब खुशहाली होगी और वंश आपका बढ़ेगा। तो ये वीडियो ज़रूर आप देखें और शेयर करें। अब मैं बताऊंगी, ये मैं आप क्या सुनाने जा रही हूँ, shrimadBhagwat Geeta का सातवां अध्याय, वो भी हिंदी में। ये इस प्रकार से है। भगवान जी कहते हैं, पहले मैं आपको बताऊंगी इसमें क्या है। छठे अध्याय के आखिरी श्लोक में भगवान ने कहा भी है, अंतरात्मा को मेरे मेरे में पिरो कर जो श्रद्धा और प्रीत पूर्वक मुझे भजता है वह सर्व प्रकार के योगियों से भी उत्तम योगी है। लेकिन जब तक मनुष्य को भगवान के स्वरूप, गुण और प्रभाव का पता नहीं चलता, तब तक उसके द्वारा अंतरात्मा से निरंतर भजन होना मुश्किल है और भजन के प्रकार जानना भी आवश्यक है। इसलिए भगवान इस सातवें अध्याय में अपने गुण प्रभाव सहित सर्व स्वरूप का तथा भिन्न भिन्न प्रकार के भक्ति योग का वर्णन करते हैं। इस उसमें प्रथम उन्हें सावधान होकर सुनने की प्रेरणा देकर ज्ञान विज्ञान कहने की प्रतिज्ञा करते हैं। तो ये देखिए, भगवान जी भी कह रहे हैं ध्यान से सुनो, और जो नहीं इसको पसंद करते हैं तो उसको भगवान उसको आपको सुनाना भी नहीं चाहिए। और ये मैं खाली विशेष आप लोगों के लिए वीडियो लेके आई हूँ। पहला इसमें तीस श्लोक है और पहला श्लोक मैं पढ़ने जा रही हूँ, इसके साथ में लगातार मैं तीस श्लोक पढ़ूँगी, आप बहुत ध्यान से सुना। जय श्री कृष्णा। श्री भगवान बोले हे पार्थ, अनन्य प्रेम से मुझमें आसक्त चित्त तथा अनन्य भाव से मेरे परायण होकर योग में लगा हुआ तो जिस प्रकार से संपूर्ण विभूति, बल, ऐश्वर्य आदि गुणों से युक्त सबके द्वारा सबके आत्मरूप मुझको संशय रहित जानेगा, उसको सुन। मेरे मैं तेरे लिए इस विज्ञान सहित तत्व ज्ञान को संपूर्णतया कहूँगा, जिसको जानकर संसार में फिर और कुछ भी जानने योग्य शेष नहीं रह जाता। हज़ारों मनुष्यों में कोई एक मेरी प्राप्ति के लिए यत्न करता है और उन यत्न करने वाले योगियों में भी कोई एक मेरे परायण होकर मुझको तत्व से अर्थात यथार्थ रूप से जानता है। पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मन, बुद्धि और अहंकार भी इस प्रकार ये आठ प्रकार से विभाजित मेरी प्रकृति है। ये आठ प्रकार के भेदों वाली तो अपरा अर्थात मेरी जड़ प्रकृति है और हे महाबाहो, इससे दूसरी को जिससे यह संपूर्ण जगत धारण किया जाता है, मेरी जीव रूपा परा अर्थात चेतन प्रकृति जान। हे अर्जुन, तू ऐसा समझ कि संपूर्ण भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पन्न होने वाले हैं और मैं संपूर्ण जगत का प्रभव तथा प्रलय हूँ, अर्थात संपूर्ण जगत का मूल कारण हूँ। हे धनंजय, मुझमें भिन्न दूसरा कोई भी परम कारण नहीं है। ये संपूर्ण जगत सूत्र में सूत्र के मणियों के सदृश मुझमें गुथा हुआ है। हे अर्जुन, मैं जल में रस हूँ, चंद्रमा और सूर्य में प्रकाश हूँ, संपूर्ण वेदों में ओंकार हूँ, आकाश में शब्द और पुरुषों में पुरुषत्व हूँ। मैं पृथ्वी में पवित्र गंध और अग्नि में तेज हूँ तथा संपूर्ण भूतों में उनका जीवन हूँ और तपस्वियों में तप हूँ। हे अर्जुन, तू संपूर्ण भूतों का सनातन बीज मुझको ही जान। मैं बुद्धिमानों की बुद्धि और तेजस्वियों का तेज हूँ। हे भरत श्रेष्ठ, मैं बलवानों का आसक्ति और कामनाओं से रहित बल अर्थात सामर्थ्य हूँ और सब भूतों में धर्म के अनुकूल अर्थात शास्त्र के अनुकूल काम हूँ और भी जो सत्गुण में सत्गुण से उत्पन्न होने वाले भाव हैं और जो रजोगुण से तथा तमोगुण से होने वाले भाव हैं, उन सबको तू मुझसे ही होने वाले हैं ऐसा जान। परंतु वास्तव में उनमें मैं और वे मुझमें नहीं है। इन गुणों के कार्य रूप सात्विक, राजस और तामस, इन तीनों प्रकार के भावों से यह सारा संसार प्राणी समुदाय मोहित हो रहा है, इसलिए इन तीनों गुणों से परे मुझ अविनाशी को नहीं जानता, क्योंकि यह अलौकिक अर्थात अद्भुत त्रिगुणमयी मेरी माया बड़ी दुस्तर है, परंतु जो पुरुष केवल मुझको ही निरंतर भजते हैं, वे इस माया को उल्लंघन कर जाते हैं, अर्थात संसार सागर, संसार से तर जाते हैं। माया के द्वारा जिनका ज्ञान हरा जा चुका है, ऐसे आसुर स्वभाव को धारण किए हुए मनुष्यों में नीच, दूषित कर्म करने वाले मूढ़ लोग मुझको नहीं भजते। हे भरतवंशियों में श्रेष्ठ अर्जुन, उत्तम कर्म करने वाले अर्थार्थी, आठ जिज्ञासु और ज्ञानी, ऐसे चार प्रकार के भक्तजन मुझको भजते हैं। उनमें नित्य मुझमें एक ही भाव से स्थित अनन्य प्रेम भक्ति वाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम है, क्योंकि मुझको तत्व से जानने वाले ज्ञानी को मैं अत्यंत प्रिय हूँ और वह ज्ञानी मुझे अत्यंत प्रिय है। ये सभी उदार हैं।
परंतु ज्ञानी तो साक्षात मेरा स्वरूप ही है, ऐसा मेरा मत है, क्योंकि वह मदगत मन बुद्धि वाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम गति स्वरूप मुझमें ही अच्छी प्रकार स्थिर है। बहुत जन्मों के अंत के जन्म में तत्व ज्ञान को प्राप्त पुरुष सब कुछ वासुदेव ही है। इस प्रकार मुझको भजता है वह महात्मा अत्यंत दुर्लभ है। उन उन भोगों की कामना द्वारा जिनका ज्ञान हरा जा चुका है, वे लोग अपने स्वभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धारण करके अन्य देवताओं को भजते हैं, अर्थात पूजते हैं। जो जो सकाम भक्त जिस जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूजना चाहता है, उस उस भक्त की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रति स्थिर करता हूँ। वह पुरुष उस श्रद्धा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किए हुए उन इच्छित भोगों को निसंदेह प्राप्त करता है। परंतु उन अल्प बुद्धि वालों का वह फल नाशवान है तथा वे देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त चाहे जैसे ही भजे, अंत में वे मुझको ही प्राप्त होते हैं। बुद्धिहीन पुरुष मेरे अनुत्तम अविनाशी परम भाव को न जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझ सच्चिदानंद घन परमात्मा को मनुष्य की भांति जन्म कर व्यक्ति भाव को प्राप्त हुआ मानते हैं। अपनी योग माया से छिपा हुआ मैं सबके प्रत्यक्ष नहीं होता, इसलिए यह अज्ञानी जन समुदाय मुझ जन्म रहित अविनाशी परमेश्वर को नहीं जानता, अर्थात मुझको जन्मने मरने वाला मरने वाला समझता है। हे अर्जुन, पूर्व में व्यतीत हुए और वर्तमान में इससे तथा आगे होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूँ, परंतु मुझको कोई भी श्रद्धा भक्ति रहित पुरुष नहीं जानता। हे भरतवंशी अर्जुन, संसार में इच्छा और द्वेष से उत्पन्न सुख दुखादि द्वंद्व रूप मोह से संपूर्ण प्राणी अत्यंत अज्ञता को प्राप्त हो रहे हैं, परंतु निष्काम भाव से श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करने वाले जिन पुरुषों का पाप नष्ट हो गया है, वे राग द्वेष जनित द्वंद्व रूप मोह से मुक्त दृढ़ निश्चयी भक्त मुझको सब प्रकार से भजते हैं। जो मेरे शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं, वे पुरुष उस ब्रह्म को, संपूर्ण अध्यात्म को, संपूर्ण कर्म को जानते हैं। जो पुरुष अधिभूत और अधिदैव के सहित तथा अधियज्ञ के सहित सबका आत्मरूप मुझे मुझे अंत काल में भी जानते हैं, वे युक्त चित्त वाले पुरुष मुझे जानते हैं, अर्थात मुझे प्राप्त हो जाए। इस पर उपनिषद विद्या तथा योग शास्त्र रूप Shrimad Bhagwat Geeta के श्री कृष्ण अर्जुन संवाद में ज्ञान विज्ञान योग नाम नामक सातवां अध्याय संपूर्ण हुआ। तो ये मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये मैंने आपको अध्याय सुनाया है, जो कि संसार सागर से तो तारता ही है और पितरों को आसानी से सदगति प्राप्त हो जाती है। और आपको अगर आप अर्पण करते हैं इसका पुण्य अपने पितरों को, तो आपकी सारी समस्याएँ जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है, भगवान ने स्वयं कहा है। तो ये आपको मेरा वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। जय श्री कृष्णा। और मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे मैं अच्छे वीडियो के साथ उपस्थित हूँ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।